खहसे पिले मैं दूसरा प्रोजेक्ट चैरज वाज आया एक 300 सांप इसके पढले डायरेक्ट इसक से काई थी फemor हुआ और ये दूसरी फिक्चर ज Cup tutte पहुष्चरिम को ले आधीर हैं प्लिक्षा को लिम्म किया ईशय है और आ्धी स्था मुथ मिक्राते है種 हैं पहली फिल्म वो डिरेक्टिस्क थी उसमें रजदियस दुगल, अर्जुन बिजलानी और निधी सुवयाद, कभी जाने माने एक्टर्स हैं, तो उनके साथ किया था, इसमें एक तिरा साथ में ये होरर मुवी है, और थ्रिलर और इसमें रोमांस दोनों है, और मुजिकल पीम है, इसमें सर अर्टिस्ट इसमें, सर, प्रडूसर होने के नाते अगर आपसे पूछे हैं, इस इस फिल्म के स्टार कास्ट को आपने लिया, क्या रेजन था ये इन लोगों को लेने का, क्यो टीवी के कलाकार को बड़े पड़े वे जो आपने सरद की बात की माना परता, कसम्स तेरे प् मकसद सिर्फी था कि एक तो ये आर्टिस्ट अच्छे है, और दूसरा किया कि मैं सरद मलोतरा को पहले से जानता था, तो और उनोंने एक मूवी पहले भी की हुई है, तो मेरे को लगा कि इस प्रजेक्ट में ये अच्छा करेंगे जिस तरह का एक करेक्टर है, और जिस तर कि युराज जो आज की डेट का होते हुए भी अपनी पुराने रियासत और राजा महराजाओं के रुतबे को ही निभा रहा है, मतलब वो आप समझ नहीं पा रहा है कि दुनिया बदल गई, उसको इस समझ में नहीं आ रहा है, तो उसका संकीपन, पागलपन इस फिल्म में तो हमने इस लिए उसको कास्ट के लिए अपने लिए हैं, तो क्या उमिद है इस फिल्म से आप मैं आपसे यह बोलना चाहूंगा कि नए कास्ट से कुछ नहीं होता है, क्योंकि मैं हमेजा पहले भी उदारम दिया मैंने कि अब एक मुवी आके कई मराठी, बहुत अच्छी सेराथ, उसमें सारे नहीं कलाकार थे, पर कॉंटेंट बहुत ही अच्छा था, जिसका नतीजा है वा कि दो सो क्रोड के आसपास यह बेट सो क्रोड जो उसने कमाया, उतना तो हिंदी फिल्म, बहुत से हिंदी फिल्मों को नहीं मिलता, तो कॉंटेंट अच्छा था नहीं क जाना उनका बेकार गया या ठगे गया ऐसा कुछ लगे गई, फिल्म आज रिलीज है तो और इसके रिश्मोंस के ऐसा है, मलब क्रिटिक कि अगर बात करें, जैसे फिल्म का स्क्रीनिक भी हो चुका है कल, उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे जैसे अच्छा दिया और जैस तो कि मीजिकल वाइट और थिल करने वाली मूवी है और लोगों को जोरू पसंद है अगर फिल्म में क्या ऐसा कुछ है सार्टिफिकेट के अगर बात करें नहीं हमारे को इसमें यू असा रिटिफिकेट मिला और ऐसा हमने प्रयास ही नहीं कि कोई ऐसा सीन डाल दे हाई, इसमें केसिंग का सीन है, पर वह, मैं तो ही बनूँगा, इसक्रिप्ट की डिमांड ही तो हमने किया, इसके रव अभी और क्या प्रोजेक्ट हैं अपके, जो प्रोजेक्ट आने वाले हैं अगले साल, जैसे कि मैं सब जगा बोलता हूं, जो मेरे को जानने वाले हैं, मेरे जो पहले का ट्रेंड बदल गया है जिए बड़े बजट की होगई है मराथी बोजपुरी के गड़गा तो कहीं न किया आप मैं मैं जरूर करना चाहूंगा पर फिलहाल जहां हूं मैं वहां का भी कुछ काम करना चाहता हूं जैसे मैं सबसे पहले ही हिंदी के साथ मराथी करन करना चाहूंगा उसके बाद ही मैं भुष्पुरी में जैओं मैं साराइट से काफी हैं इसपैर हूए है हाँ मेरे वह और श्राइंट बहुत अच्छा लगा और काम करें तरीका प्यूजिकल बहुत अच्छी फिल्म मेरा ये टेस्ट है और मैं चाहूंगा कि अच्छे लो प्रदीब केसर्मा कहीं ने कोई मन मुटा हुआ कुछ किस बात को लेकर कुछ डारेक्टर के साथ लेकर मतलब देख पड़ुसर डारेक्टर एक चोली दामन का साथ है तो कुछ अनुविल करना चाहेंगे आप वो क्या हुआ साथ नहीं उसमें हैसा हुआ कि मेरे को यह लगा क जैसा हमारा उनके साथ था जो बात थी उसमें महीं को सब कुछ करना था और को कर भी रहा है और इसी तरह कुछ फिल्म में कुछ प्रॉब्लम्स आई जो मैं चाहता था कि जल्दी सौट आउट हो पर वो सौट आउट नहीं हुए तो थोड़ी लेट भी हो गई तो यही था इसके पहले ही मैंने वो डियरेक्ट इस्क बनाई तो वो इसे बड़े बजट की थी और वो रिलीज युए अच्छा रिस्पॉंस मिला तो मैं तो यही कहुँगा कि सब कुछ बाद में सब ठीक हो गया अभी सब ठीक है और खुसी है बहुत खुसी है मलब आप लव स्टोरी में बिनीव करते हैं जो मुवी आ रही हैं लव इसके एक तेरा साथ आगे वाली फिल्में भी ऐसी रहेंगे अपकी हाँ आशिक सरेंदर हुआ वो एकदम रोमैंटिक कोमेडी वाली रहेगी और नेचरली वो मिजिकल होगी इसकी अलावा इसका बात वो नाम में इसको जुड़ा हुआ इसक आबाद इसका बात तो वो भी अच्छा वो भी कोमेडी प्लस रोमाइन्स उसको भी हम यूपी में सुट करने जाने हैं मुजिक की बात करें सर्माजी किस तरह का मुजिक है इससे मुजिक बहुत अच्छा है एक तो ने मगने की अस और पी ide up मीद्र surge इन ऑणा गया हैeld कआ है है टाइटल सौंग बहुत अच्छा है दर्श को कोई मेसेज देना चाहेगे एजे पर्डूसर आप अपनी फिल्म को लेकर जी बिल्कुल मैं यह बोलना चाहता हूं दिवाली आ गई है दिवाली में आप इंटर्टेंवेंट के लिए थेटर में जाएंगी आज के बाद हमार आप अपनी जाएंगी